Hi guys, this is CA Shitij Gupta and you're watching Wealthy's YouTube channel. दोस्तों, अक्सर मेरे पास ये सवाल आता है इन्वेस्टर्स का कि अगर हम लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और इन्वेस्ट करके अपना पैसा भूलना चाहते हैं और हम देखना भी नहीं चाहते खोल के कि वो mutual fund कैसा कर रहा है, कैसा नहीं परफॉर्म कर रहा है, ऐसे किसी mutual fund में अपना पैसा कुछ इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करना चाहते हैं। हालांकि इस टॉपिक पे मैंने तीन चार महीने पहले भी वीडियो बनाई थी, लेकिन उसके बाद भी काफ़ी सारे जो नए सब्सक्राइबर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनके लगातार इस टॉपिक पे सवाल आता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो mutual funds बताने वाला हूं और आपको एक चीज समझनी है, यही सिर्फ वो दो mutual funds हैं जिनमें पैसा डालकर आप भूल सकते हैं। इसके अलावा किसी भी mutual fund में आप पैसा डालते हैं आपको रेगुलरली रिव्यू करना पड़ेगा। अब दोस्तों, ये दो mutual funds चूज करने का सबसे बड़ा रीजन है कि ये ऐसे mutual funds हैं, ये ऐसे जगह है जहां पर सब लोग देख रहे हैं, सब लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। पूरी दुनिया इंडिया में जब इन्वेस्ट करती है तो यहां पर इन्वेस्ट जरूर करती है। तो अब अगर हम बात करते हैं ऐसे इन्वेस्टर्स की जो 20-30 साल के लिए पैसा डालकर भूलना चाहते हैं, तो उनकी जो इन्वेस्टमेंट स्टाइल हो गया वो एक तरीके से पैसिव इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, वो इन्वेस्ट करते रहते हैं और उनको देखना नहीं है। तो ऐसे इन्वेस्टर्स के लिए पैसिव फंड्स यानी कि इनकम इंडेक्स फंड्स ही एक ऐसी ऑप्शन होती है जहां पर वो पैसा डालकर भूल सकते हैं, क्योंकि इंडेक्स में फंड में आपको ये नहीं देखना कि फंड मैनेजर कैसा परफॉर्म कर रहा है, आपको बहुत ज़्यादा ये चीज़ भी देखने की ज़रूरत नहीं होती कि mutual fund कैसा परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि वहां पर ट्रैकिंग एरर और उसके साथ साथ एक्सपेंस रेशियो दो ऐसी चीज़ें होती हैं जो लगभग अगर आप टॉप कंपनीज के जो mutual fund हाउस है उनके mutual fund में किसी को भी चूज करके पैसा डालते हैं तो आप एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स वहां से जनरेट कर पाते हैं। इसलिए आपको इंडेक्स फंड्स को चूज करना है। अब इंडेक्स फंड्स में आपको सिर्फ दो इंडेक्स को क्यों चूज करना है ये भी मैं वीडियो के एंड तक आपको बताऊंगा। तो पहला इंडेक्स जो आ जाता है जिसमें आप पैसा लगाकर भूलने के बारे में सोच सकते हैं वो है निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड। अब निफ्टी फिफ्टी एक ऐसा इंडेक्स है जहां पर इंडिया की सबसे बड़ी बड़ी पचास कंपनीज होती हैं और इंडेक्स जो होते हैं ना वहां पर सबसे अच्छा फायदा क्या होता है कि जो खराब कंपनीज होती हैं वो इंडेक्स से रिप्लेस होती चली जाती है और, और साथ साथ आप देखते हैं कि जो अच्छी कंपनीज हैं, जो अच्छा करने वाली कंपनीज हैं वो इंडेक्स का पार्ट बनती रहती हैं और जो खराब कंपनीज हैं उसको अपने आप जो ये हमारी रीबैलेंसिंग इंडेक्स में होती है वो बाहर कर देती है। और इसी इंडेक्स को देख के सब लोग ये बोलते हैं कि मार्केट अच्छा कर रही है या बुरा कर रही है। तो अगर इंडियन stock market अच्छा करेगी अगले बीस सालों में तो आपका mutual fund अच्छा करना ऑलमोस्ट गारंटेड यहां पर हो जाता है। तो आप इंडिया की जो stock market है उसकी पचास कंपनीज में पैसा लगा देते हैं। इसमें कंपनीज कौन सी आ जाती है? कुछ कंपनीज की अगर हम बात करते हैं, Reliance Industries, ICICI bank, HDFC bank, इन्फोसिस, टीसीएस जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज। उसके साथ साथ आपको देखने को मिलता है H U L, I T C, Bharti Airtel. तो यहाँ पर आपको अलग अलग सेक्टर्स भी मिल जाते हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज भी मिल जाती हैं और अगर इंडिया की मार्केट अच्छा करेगी तो आपका फंड भी अच्छा करने वाला है। बस ये देखना है आपको कि क्या आपको इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी की बात होती है, जो बात होती है कि अगले अगला जो डेकेड है वो इंडिया के नाम है, क्या आप लोग उस चीज़ पे भरोसा करते हैं या नहीं करते। अब दूसरा इंडेक्स आ जाता है निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स। अब ये इंडेक्स भी 50 कंपनीज में ही इन्वेस्ट करता है और जैसे इसके नाम से समझ आता है निफ्टी नेक्स्ट 50, यानी कि जो निफ्टी 50 में देखिए जो भी अपनी मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से सबसे बड़ी 100 कंपनीज होती हैं उनको लार्ज कैप कंपनीज बोला जाता है। उसमें से 50 कंपनीज चली गई निफ्टी 50 इंडेक्स में और जो बाकी 50 कंपनीज चल गई वो रह गई वो आ गई निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स में। ये इंडेक्स भी आपको 50 कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा है, 50 लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा है। हालांकि यहां पर जो कंपनीज होती है वो थोड़ा सा ज्यादा वॉलेटाइल होती है, यहां पर कंपनीज में इन्वेस्ट करना थोड़ा सा ज्यादा रिस्की होता है। यहां पर कुछ कंपनीज की बात करूं तो अदानी की काफी कंपनीज हैं यहां पर। इसके अलावा आप देखेंगे तो डी मार्ट, पीआई इंडस्ट्रीज जैसी कंपनीज यहां पर है। रिसेंटली निफ्टी नेक्स्ट 50 का पार्ट जोमेटो जैसी कंपनीज भी यहां पर बनी है। तो यहां पर डाइवर्सिफिकेशन भी है, लेकिन थोड़ा सा रिस्क निफ्टी 50 इंडेक्स से ज्यादा होता है। लेकिन अगर आपको इंडेक्स में इन्वेस्ट करना है, आपको 20-30 सालों के लिए इन्वेस्ट करना है, तो यही दो इंडेक्स हैं, यही दो फंड्स हैं जहां पर आपको इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना है। निफ्टी 50 इंडेक्स ने आपको लगभग 12% की रिटर्न लॉन्ग टर्म में दिया और वहीं अगर आप निफ्टी नेक्स्ट 50 को देखते हैं तो इसने भी 12 से 15% तक की रिटर्न लॉन्ग टर्म में जनरेट करके दिया। अब इसमें आप कोई भी top mutual fund हाउस का फंड ले सकते हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, यहां पर बहुत ज्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं है। अब दूसरी बात आती है कि मैंने पैसिव इन्वेस्टिंग में सिर्फ ये दो फंड्स ही क्यों चूज किए, मिड कैप, स्मॉल कैप, बाकी भी बहुत तरीके के इंडेक्सेस होते हैं, उनको चूज क्यों नहीं किया? क्योंकि दोस्तों देखिए स्मॉल कैप और मिड कैप में अगर हम बात करते हैं तो इंडेक्स से कई ज्यादा बेहतर रिटर्न्स इनके एक्टिव फंड्स देते हैं और स्मॉल कैप इंडेक्स की बात करेंगे तो ये निफ्टी 50 इंडेक्स से भी खराब रिटर्न्स देता है। तो इसलिए अगर आपको इन्वेस्ट करना है, पैसिवली इन्वेस्ट करना है, तो इन दो इंडेक्स के अलावा as a investor, as a retail investor जो पैसिवली इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आपको किसी और इंडेक्स के बारे में नहीं सोचना है। Banking Nifty, IT Nifty IT, FMCG, किसी भी इंडेक्स के बारे में इन्वेस्ट करने के बारे में आपको नहीं सोचना है अगर आप लॉन्ग टर्म में पैसिव इन्वेस्टिंग कर रहे हैं। बात पूरी समझकर ही इस वीडियो में आपको समझनी है कि अगर आप 20-30 सालों के लिए ऐसे mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ऐसे फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिनमें पैसा डालकर आप भूलना चाहते हैं। तो ये दो इंडेक्स हैं जहां पे आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन एक चीज याद रखिए, ऐसा नहीं है कि ये रिस्क फ्री इंडेक्स है। मैंने आपको शुरू में ही बोला है कि जैसे मार्केट की रिटर्न्स आएंगी वैसी ही रिटर्न्स आएगी। अगर stock market में रिटर्न्स नहीं आई तो आपके mutual funds भी रिटर्न्स नहीं देंगे। ये एक रिस्क आपको इन इंडेक्स में भी समझकर चलना जरूरी है। तो मार्केट की रिटर्न्स के हिसाब से ही रिटर्न है। क्यों मैं ये बात स्पेसिफिकली क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं जो ये गलतफहमी से इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं कि index fund risk free funds होते हैं। ऐसा नहीं होता है, ये भी रिस्की होते हैं, ये भी मार्केट पे ही डिपेंडेंट है और यहां पर जरूरी नहीं है कि रिटर्न्स आएगी ही। अगर मार्केट अंडर परफॉर्म करेगी, परफॉर्मेंस नहीं आएगी, तो इन फंड्स में भी रिटर्न्स नहीं आएगी। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपकी हेल्प होगी। वीडियो से हेल्प हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। मार्केट में उठना और गिरना तो चलता ही रहता है, लेकिन अगर लाइफ में ऐसा हो तो नहीं चलता। हम सबको पता है कि कल किसी ने नहीं देखा और ना ही हम लोग देख सकते हैं, लेकिन हम लोग अपना फ्यूचर तो सिक्योर कर ही सकते हैं। So I am going to tell you about three reason why you should consider getting term insurance plan today. सबसे पहला रीजन अपने पेरेंट्स और अपनी फैमिली के लिए। जब भी हम टर्म इंश्योरेंस प्लान लेने के बारे में सोचते हैं तो हम अपने वाइफ, अपने बच्चों के नजरिए से सोचकर टर्म इंश्योरेंस प्लान लेते हैं। लेकिन आपके पेरेंट्स का क्या? अगर भगवान ना करे ऐसा कुछ हो, लेकिन कल को अगर आपको कुछ हो जाता है तब उनका क्या होगा? तो ऐसे में काम आता है टर्म इंश्योरेंस प्लान, जो आपके जाने के बाद भी आपकी फाइनेंशियल वेलबींग का ख्याल रखती है, आपकी फैमिली की, और आपकी फैमिली को सिक्योर रखती है। दूसरा रीजन अपने डेट पे ऑफ करने के लिए। अक्सर हम लोग अपनी पहली या दूसरी जॉब लगते ही अपनी ड्रीम कार, अपने ड्रीम हाउस के लिए लोन ले लेते हैं, बट अगर कल को आपको कुछ हो जाता है तो वो जो आपकी ईएमआई बच जाएगी लोन पे, उसका क्या होगा? उसके लिए काम आता है आपका टर्म इंश्योरेंस। टर्म इंश्योरेंस में जो आप सम एश्योर करते हो उससे आपके जाने के बाद भी आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली वो जो आपका बचा हुआ लोन है उसको उतार सकती है। इसलिए टर्म इंश्योरेंस लेना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। और तीसरा रीजन है रीजनेबल प्रीमियम। जब हम यंग और हेल्दी होते हैं तो बहुत सारे इंश्योरेंस हमें काफी कम प्रीमियम पे एक अच्छा खासा कवर दे देते हैं। आप एक करोड़ तक का इंश्योरेंस करवा सकते हैं हजार से पंद्रह सौ पर मंथ में, और हम सबको पता है ये बहुत ही लो कॉस्ट है, लेकिन जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है ये जो प्रीमियम का अमाउंट है ये भी बढ़ता जाता है। तो इसलिए आपको एक सर्टेन एज तक इंश्योरेंस लेना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। So if you are interested in taking a term insurance plan, I will highly recommend you to talk to Wealthy's trusted wealth partners. They provide free consultation and spam free advice. तो wealthy के वेल्थ पार्टनर से कंसल्टेशन बुक करने के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। आप जाकर अपने टाइम के हिसाब से उनसे मीटिंग फिक्स कर सकते हैं, अपने सारे डाउट्स उनसे क्लियर कर सकते हैं। और एक चीज मैं आपको बार-बार बता रहा हूं कि ये जो कंसल्टेशन है ये बिल्कुल फ्री है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई भी पैसा नहीं देना होगा। तो आप अपने सारे डाउट्स यहां पर जाकर क्लियर कर सकते हैं। तो आज ही अपनी कंसल्टेशन wealthy के वेल्थ पार्टनर्स के साथ आप फ्री ऑफ कॉस्ट बुक करें। Think wealth, get wealthy.